BJP विधायक मंदा म्हात्रे की सिडको से मांग, जर्जर इमारतों को चार FSI देकर प्राइवेट बिल्डरों से कराएं पुनर्विकास, शिवसेना ने बताया श्रेय लेने की होड़। भाजपा विधायक मंदा म्हात्रे ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बेलापुर में मरीना प्रोजेक्ट को पूरा करने, वाशी में महाराष्ट्र भवन निर्माण के लिए सिडको से पहल करने एवं गांवठानों में सिटी सर्वेक्षण जल्द शुरू कराने का मुद्दा सामने रखा। हालांकि सबसे ज्यादा निजी और सिडको निर्मित जर्जर इमारतों को चार FSI देने और पुनर्विकास की जिम्मेदारी प्राइवेट बिल्डरों को सौंपने पर जोर दिया। cidcomd से की गई मांग का हवाला देते हुए मंदा म्हात्रे ने शापूर पालनजी, एलएनटी, टाटा और बीजी शिर्के जैसे प्राइवेट बिल्डरों का नाम भी सुझाया और कहा कि यदि ऐसे विकासकों को पुनर्निर्माण का काम सौंपा जाता है तो इससे रहवासी और विकासक दोनों को फायदा होगा। BJP विधायक ने सरकार द्वारा मंजूर ढाई FSI को अपर्याप्त बताया और चार FSI दिए जाने की वकालत की।
आज हमने जो धोखादायक इमारत है, जो अभी आपने देखा, भानुशाली मुंबई में इमारत गिर गई, महाड़ में गिर गई, भिवंडर में गिर गई और बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई। मगर अभी हमारे नवी मुंबई में सिडको ने बनाई हुई जो इमारत है, प्राइवेट बिल्डर ने बनाई हुई इमारत है, सब धोखादायक हुई है। चालीस साल से हमारी डिमांड है कि हमको FSI बढ़ा के दो, अढ़ाई FSI दिया है, उसमें कोई भी विकासक आके काम करना नहीं चाहता है। तो हमने आज cidcomd के पास चार FSI की मांग की है और इस इमारत को बनाने के लिए, धोखादायक इमारत का प्रोजेक्ट रीडेवलपमेंट करने के लिए सिडको ने इंटरेस्ट लेना चाहिए और सिडको ने टेंडर निकाल कर बड़े-बड़े जो कंपनियां हैं, टाटा है, शाहजी पालनजी है, एलएनटी है, ऐसे बड़े-बड़े बीजे शिर्के है, ऐसे कंपनी को इनवाइट करके अगर ये प्रोजेक्ट बनेगा तो लोगों को एक राहत मिलेगी, लोगों को एक अच्छा बड़ा मकान, अच्छा क्वालिटी वाला, और उनको एक राहत मिलेगी कि हमारा कोई भी हमको ये फंसाया नहीं जा रहा है, हमको ये घर बराबर मिलेगा। इसलिए आज मैंने वो डिमांड की है।
बता दें कि चार साल पहले चार FSI की यह मांग गणेश नाइक भी उठा चुके हैं। तब खुद मंदा म्हात्रे ने इसका विरोध किया था। अब मंदा म्हात्रे की इस मांग को शिवसेना ने झूठी कवायद करार दिया है। उपनेता विजय नाहटा ने कहा कि यह श्रेय लेने की होड़ है, क्योंकि उन्हें पता है कि उद्धव सरकार पूरे राज्य के लिए यूनिवर्सल जीडीसीआर तैयार कर रही है, जिसमें जर्जर इमारतों को चार FSI मिलने वाला है। मंदा म्हात्रे उस काम का श्रेय लेना चाहती हैं जिसे शिवसेना सरकार कर रही है।
विजय नाहटा ने कहा, लेकिन जनता उन्हें एक दिन सच्चाई जरूर दिखाएगी। इस अवसर पर महामंत्री राजेश पाटिल, विजय घाटे, जिलाध्यक्ष रामचंद्र घरत ने भी अपनी बात रखी और 22 सालों से लंबित पड़े मुद्दों को हल करने पर जोर दिया। Bureau report, TV one India.
Latest update और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।